हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Explainonly4u में। तो आज के वीडियो में हम आप सभी को kg ka hisab karna सिखलाएंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर प्रश्न में दे रखा है कि पाँच kg चीनी का दाम तीन सौ रुपया है तो दो kg चीनी का दाम बताइए। मतलब आप कहीं दुकान पे गए हैं तो आप दुकानदार से पूछ रहे हैं कि भाई जो चीनी है पाँच kg हम चीनी लेंगे तो उसका दाम कितना है, तो वो दुकानदार बोलता है कि तीन सौ रुपया है। तो आप बोल रहे हैं कि हमें दो kg चीनी चाहिए, ठीक है। तो आप दो kg चीनी लेंगे तो दो kg चीनी के बदले उस दुकानदार को कितना रुपए देंगे, ठीक है। तो यही हम आप सभी को निकालकर सिखलाएंगे कि आप दुकान पे जाएंगे तो दुकानदार आपको ठगे ना। तो इस टाइप के प्रश्न हम आप सभी को सिखलाने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर पाँच kg चीनी का दाम कितना दिया है, तो तीन सौ रुपया दिया है। तो जब पाँच kg चीनी का दाम दिया है तो हम क्या करेंगे, पाँच kg बराबर क्या लिखेंगे, तो तीन सौ रुपया लिखेंगे, क्योंकि पाँच kg चीनी का दाम कितना है, तो तीन सौ रुपया है। तो देखिए यहाँ पर दो kg चीनी का दाम हमें बताना है। तो सबसे पहले दो kg चीनी का दाम बताने के लिए हमको एक kg चीनी का दाम निकालना होगा। तो देखिए एक kg हम यहाँ पर लिख देंगे, एक kg के बराबर हम तीन सौ लिख देंगे। अब तीन सौ के बट्टे में हम पाँच लिख देंगे। इसका मतलब है तीन सौ में हम पाँच से क्या करेंगे, तो भाग लगा देंगे। तो तीन सौ में हम पाँच से भाग लगाएंगे तो एक kg चीनी का दाम निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए तीन सौ में पाँच से भाग दीजिएगा तो ये तीन सौ पाँच से कितना बार में कट जाएगा, तो साठ बार में कट जाएगा, ठीक है। इसका मतलब है एक kg चीनी का दाम हमको मालूम हो चुका है कितना है, तो साठ रुपया है। तो प्रश्न में पूछा है कि दो kg चीनी का दाम बताइए। तो देखिए जब हमको मालूम हो चुका है कि एक kg चीनी का दाम साठ रुपया है तो दो kg चीनी का दाम कितना होगा, तो दो से हम साठ रुपया से क्या करेंगे, तो गुणा कर देंगे। तो देखिए दो से साठ में जब गुणा करेंगे तो एक सौ बीस रुपया आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तो एक सौ बीस रुपया आ जाएगा। तो ये एक सौ बीस रुपया जो है ये क्या है, तो ये दो kg चीनी का दाम है एक सौ बीस रुपया। दो kg चीनी का दाम कितना आया, तो एक सौ बीस रुपया, ठीक है। तो इस तरह आप आसान तरीके से kg के सवालों को हल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसी टाइप के प्रश्न हम एक और हल करते हैं ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ सके।
तो देखिए उसी टाइप का प्रश्न यहाँ पर अगला नंबर प्रश्न है। देखिए इस प्रश्न में दे रखा है कि छः के जी चीनी का दाम दो सौ चालीस रुपया है तो पाँच के जी चीनी का दाम बताइए। ठीक है, मतलब पाँच के जी चीनी का दाम आपसे पूछ रहा है। तो देखिए जब छः के जी चीनी का दाम दो सौ चालीस रुपया है तो आपको यहाँ पर छः के जी लिखना है और इस छः के जी के बराबर में दो सौ चालीस रुपया लिख देना है, क्योंकि छः के जी चीनी का दाम कितना है तो दो सौ चालीस रुपया है। अब देखिए हम यहाँ से फिर क्या करेंगे तो एक के जी चीनी का दाम निकालेंगे। क्या करेंगे तो एक के जी चीनी का दाम निकालेंगे। तो एक के जी बराबर हम दो सौ चालीस लिखेंगे और इस 240 में हम 6 से भाग देंगे। अगर हम 240 में 6 से भाग देते हैं तो एक के जी चीनी का दाम हमारा निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हम एक के जी लिख देंगे। अब देखिए 240 में हम 6 से भाग देंगे तो छः चौक क्या हो जाएगा तो 24 हो जाएगा। तो 240 6 से 40 बार में कट जाएगा। तो एक के जी चीनी का दाम निकल कर आ गया कितना तो 40 रुपया। ठीक है, तो देखिए प्रश्न में पूछा है कि पाँच के जी चीनी का दाम क्या होगा, मतलब पाँच के जी चीनी का दाम बताइए। तो जब एक के जी चीनी का दाम चालीस रुपया है तो पाँच के जी चीनी का दाम कितना होगा, तो हम चालीस में और पाँच से क्या करेंगे तो गुणा कर देंगे। तो पाँच के जी बराबर हम लिखेंगे यहाँ पर पाँच गुणे चालीस। ठीक है, क्या लिखेंगे पाँच गुणे चालीस। अब देखिए जब हम पाँच से चालीस में गुणा करेंगे तो पंचौ का बीस हो जाएगा और एक जीरो बढ़ा देना है। तो दो के जी चीनी का मतलब पाँच के जी चीनी का दाम कितना निकल कर आया तो पाँच के जी चीनी का दाम दो सौ रुपया निकल कर आ गया। यही दो सौ रुपया पाँच के जी चीनी का दाम है। तो इस तरह आप आसान तरीका से केजी के प्रश्नों को हल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को जरूर दबाना।